डाइ ओक्सिजन की प्रिप्रेशन प्रोपर्टीज स्ट्रक्चर और इंपोर्टेंट यूजिज क्या क्या है नमस्ते मेरे नहीं दिब्दलाल है और इस लेक्चर में हम इनहीं प्रशनों के उत्तर खोजने कोशिश करेंगे अब बता हम क्या पढ़ते हैं डाइ ऑक्सिजन ठेक है अब देखो कि अब उन्हें 16 एलिमेंट्स की जनरल बात कर ली ना अब हम क्या करेंगे ग्रूप 16 एलिमेंट्स के इंक उप्रटेंट गोन को स्टड़ी कर रहे हैं और उनमें एक सबसे इंपॉर्टेंट कमपाउंड को व्य ना तो हमारी बोड़ी ऑक्सिजन को ही लेके और फ्यूल को तोड़ती होति है तो भोधे इंपोर्चेमिन स्कूर्ट साइप ये सट्रॉक्ठी मिवाइभ है झाला करते पर लेब इसको कैसे हो डाउसेक्षी। को कैसे बना बना ओगे यह तो आप क्या करो जो मेरे पास है क्लोरेट नाइट रेट यह पर मेगनेट है उनको आप सिंपली गरम कर दो अपन को तो क्या बन जाए अपके पास क्या बनगा मेरे पास क्या बन और इसको हम कैसे वाई तयार कर सकते हैं जो अक्साइड होते हैं उनके थर्मल डिकम पोजिशन के जरीए भी यह तो अपनी बहुता था कि ने पड़ा कि अक्यों आपक्साइड होता ही कि हमारे मेरे पास मैटल उक्साइड एंट्व औ-ट्री क् कि अप्ट है कि अगर सबस्कें तो अगर इसके दो मोल को मैं तोड़ दो तुमेरे पसका बना चीए चाएर मौल तो मेटल प्लस बताओ क्या थीन मौल का वं नीची ओट विदो ती आच्छे तीन दुनिच नीच निया आपको तो अपने औक साइड को डिकंपूज कर दिया कि सकते हैं सबसुसक्का है क्या बना लीया सिलबर औड लीया मर्कूरी रोखिजट के मना लिए ऐट गाय बते हो बना रही बनल स günt लेकिन इसका । जोग या पी बि-टिया एक ब्रैड गसा प्रोसेस में कैनिकल यहां पास डायोक्षिदिन और पीबी ओटू से भी क्या बना कि पीबी ओ मतलब आपने क्या कर देशको बतो इसका ओक श्रेशन गंबर क्या है प्लस फोर है यहां कर रहेगा प्लस टू तो आपने अगर उकसाइड रिडूस कर दिये आपने क्या अगर ल इसका दिया तब भी ओनिकल जाएगी पार्ट लिदूस कर देट भी ओ इक अगर आपके पास है एस्टू क्या होता है वोटर एच्टू ओक्साइड आपने डूक्साइड आपने डॉक्ट्र आपको पता है क्या कोई गाव अगर होता है उसको परोक्साइड से साफ निकरते क्या यह एंटिसेप्टिक होता है क्यों होता है अगर आपने एच्टू ओटू को अपनी क्या कर दिया बताओ ओलो भई मैक्तल या मेंगनीज ऑकसाइड से क्या थे गर बना लेगा वो ट्रेइंड ओटू हाग वूटर तो इस तरीके से यह को हाह सकते हैं लेकिन अगर महले बएस थोड़े लेवल पर आपने हासिल करना है क्या असको आसल करना अगर आपको वहीं कमर्शिल करनी युख कि वार्द स्केल पर इस्तमाल करना हो तो मैंने आपको बताया था कि एर के अंदर बहुत ही ज्यादा क्या होती है वह उस्टेशन होती है एक इस परशेट होती वही तो वहां से वही ऑक्षिजन की वह आते कंसेंट्रेटर क्याते हैं अब आपको पता होगा न कोवीड के आपको पता ना अगर आप पानी को क्या करते हो पानी में से बिजली गुजार देते हो तो पानी किसमें तूट जाता है है एच्टू और वहां से भी क्या मिल जाएगा हमको ऑटो एजन्ट एट तो इसकी प्रोपर्टीज अब थोड़ा हम इसकी बात करते हैं अब देखो मैं आपको बताता हूँ किस mg next करने के लिए हम वंलेकूल को ना करते हैं की निकरते हैं किसी मॉलेकूल को एकस्पिलीण करने के लिए को आए और कि checks कर रहे हैं हो दिखाएंगे ना तो इनके वांस से क्या बनेगा को इन के वांस ओड़िका बनेगा और क्या बनेगा सिखमा आम सेंट सिग्मा इधर हिंए सिग्मा वॉन इस ए रहा हूं इसरत हैं और इनके आप बबनाएंगे फाइट पय क्सपाइट हुआ इसके पास अब इसके पास एक ते ठारा फॉर सोलह सोलह में से दो यहां गे दो यहां गे कितने एंप आए हैं दो और रोर्टे कितने नकिर्ण है तो पहली बात आए पैरामेगेटिक क्या है नो इस फिर मेगनेटिक सिर्टी मेड़ा नूगे तो वह मेगनेटिक फिल्ड्ड लोगे और अट्रेक्ट होगी ऑन क्यों है क्योंकि हाप स्पिन हाप स्पिन स्पिन एक होगी क्या जाएगी टीन जश्य इट पम अशुद्अ काफी है जब यह ओटू एक आपको बई गजब की लकुंद आपको पता हूँ जब यह ओटू हमारे बोडि में आती ना जब हुम सांस लेते हैं तो ओटू हमारे खून में नहीं मिल जाती क्या हिमोगलोबिन से जुड़ जाती न तो उस टाइम पर यह और रहती है उस टाइम पर इसका एलेक्ट्रोपता कहां बैठ जाता है इसमें यानि उस टाइम पर ट्रिपलेट ओटू क्या बन जाती है सेंग लेकिन आपको यह और इसका अले के लोड़ोटिल तो यह लिन इंटा उता है लेनी इसका मोली कुल है और अलों का मेरे पास की प्रॉपर्टीज कि वही अनट बाकी प्रोपर्टीज आप मुझे बता खोगे एक यहां आपको घो अच्छा बढ़ा रहा था तो यहां पर नज़ा रहा था ने पका तो तो क्या मेरे पास को अपको नज़ा रहती है हवा में कितनी सारी होत हुए आपको आवा नज़ा थी क्या और इसके को गंध भी नहीं होती है आपको आपको स्मेल नहीं नदर आएगी अमोनिया के तो सड़ती बाद स्मेल आफिए बिल्कुल थे के बाद और सुलिप्लिटी क्या होती वॉटर में इसकी बादो तीन पॉइंट आठ एम्मेल पर सो एम्मेल बुल जाएगी अगया आपको इतने कैल्विन के उपर जो कि भ में रहने वाले जीव जन्तू प्लांट्स उनके लिए इतनी उक्सिजन क्या होती है सफिशेंट अगर इतना अगर इसके सुलिविटी वोत्कम होती है तो प्लांट इसके उपर जिंदा मेरे पते वही है यह आपको है और यह नबे कैल्विन पर क्या हो जाएगी और ओक्सिजन के तीन ओक्ते वही है और सिक्स्टीन और ओ फिफ्टीन ओएटीन तो आपको कई तरह हैं कि और टू मॉलेकुल देखने को मिल जाएंगे अब और टू मॉलेकूल का जनरली मास करता बतिस होता है लेकिन आपको टेंटिस वाल मास मिल जाएगा चोंतिस वाला सबसे ज्यादा मिलेंगे बत्तिस वाले तेंटिस वाले कम मिलेंगे वोजे बोलो भई उसकी वह प्रेंड दो वह बड़ी का सुपता लागते हो कि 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 अबंडेंस क्या होगी मोलेकूल की लेकिन भी तेंटिस मास कब हो जाएगा अगर इसमें से एक हो क्या हो जाए 17 वाला ओक एक हो 16 वाला और एक हो 17 तो मास तेंटिस हो जाएगा और चौटिस मास कब हो जाएगा या दौनों क्या हो 17 17 एक हो 18 और एक हो 16 मत आपको पले पड़ी तो ओटू मॉलीकूल जो मारे हमकून जराते हैं एर में वह सारे 32 मास के भी नहीं होते भई थोड़े बहुत उसमें 33-34 35 मास वाले भी होते हैं एजन्ट एट और यह पैरा मेंगरेटी क्या होता है सकते हैं और क्या बनाएग उनके ओक्साइड निया आपको कुछे को छोड़ दो जिसे बही क्या बोलते हैं सोनना है या बही प्लैटिनम है या कुछ दूसरी नूबल गैस है नहीं तो सब के साथ जुड़के और सीध्य क्या बना देगा है उनके ओक्साइड है ओके है और बोलो भई है ठीक है और अब दूसरे अलिमेंट साथ इसका जुड़ना हमेशा क्या ताम तोर पे एक्जोथर में क्य बता है प्लशू, काक्यों को अ्यट होों हैi को साथ एलमीन्यक के साथ एलम्यलियू प्रुट्रियों के साथ इस old ओक्साइड ऑक्साइड ओक्साइड फॉस्ट फॉस्ट्र आप को और कूछ強्ड क्या होते हैं सिया सॉ रियक्ट निए हो इठ जास्ट हीज़ के साथ Growing क्या मिला दो वी टू ओ फाइव तो कर जाएगा एजन्ट अब बताओ अब यहां पर में क्या पढ़ना है ओटू की हमने कुछ यूजिज पढ़ने हैं इंपोर्टेट्ट यूजिज बताओ कुण कुण से पढ़ें हैं जींट बढ़ना को सब्सक्राइब अच्डवर्च वोड्य में कि वह सबस्क्राइक कि यूजिज ऑताइए उसको कि मैं ऩीकलने के लिए हमारी बोड़ी में गलुकोज होता है गलुकोज वो रियक्ट करता है और वाटर और हमको मिलती है एनर्जी एजन्ट एट और का इस्टाइलीन वेल्डिंग में मैनुफेक्ट्रिंग फ्मेटल में ठेक है स्टील बनाने में और का इस्टमाल होते हैं वाइड दिन ऑस्पिटल्स है बेद आपको पता होगा ना क्या कितने दिर पहले है कोई बात नहीं है यह ओस्पिटल में क्या इस्टमाल होती है और क्या होता है हाई अल्टीट्यूड फ्राइंग अगर बहुत उचे उड़े तो महां पर आवा बोत कम होती नहीं तो आपर यह वैसे बढ़ने पड़ती है और कंबशन और फ्यूल निसंदेवाद अब बहुत है आपको पता हाइड्राजीन अगर क्या मिला दिया अपने लेक्विड ओक्सिजिन मिला दी रोकेट्स को जबर्दस के मिलता है थास्ट मिलता और मैं आपको बताओं भई अरे आपको बताना बहुत चीज़ों पहाड वगर होते हैं वहां भी क्या चीए होता है ऑक्सिजिन टेंक के इविन आपन पर चड़ नहीं सकते पाड़ों पर तो भई इस लेक्चर में इतना है अगर इस लेक्चर के बारे में आपके कुछ प्रश्णिया सुझाओ है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं मैं उनके उत्तर देने की पूरी-पूरी कोशिश करूँगा तो भी ठीक है मिलते हैं अगले लेक्चर मे अगले तो के लिए नास्ट